हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका R&R Pathshala में। मैं आज फिर से लाया हूँ आपके लिए संस्कृत के महत्वपूर्ण प्रश्नों का संकलन। पहला प्रश्न देखिए, जो मित्र नए हैं वो पहले इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए, जिससे मेरे आगामी जितने भी videos हैं वो आपको डायरेक्ट मिलते रहेंगे। आज हम दर्शन के कुछ महत्वपूर्ण प्रश्नों की बात करेंगे। पहला प्रश्न देखिए, मूल प्रकृति विकृति महदाद्याः प्रकृति विकृतय सप्तः षोडश कस्तो विकारो न प्रकृति न विकृति पुरुष है। यह श्लोक किससे संबंधित है? ऑप्शन देखेंगे, प्रमेय या सत्कार्यवाद। तो मुझे उम्मीद है आपने अपना आंसर टिक कर लिया होगा। तो इसका जो सही उत्तर है वो है प्रमेय। सांख्य दर्शन में, सांख्य दर्शन में चार प्रकार के प्रमेय बताए गए हैं, जिसमें पहले क्या है, मूल प्रकृति है, फिर विकृति है, फिर प्रकृति विकृति है और फिर न प्रकृति न विकृति है। तो इस प्रकार चार जो प्रमेय बताए गए हैं। अब इससे कई प्रश्न बनते हैं कि देखो, मूल प्रकृति से महदादि जो है वो सात पदार्थ उत्पन्न होते हैं, जिनको हम विकृति कहते हैं, प्रकृति और विकृति दोनों कहते हैं, क्योंकि इनसे भी षोडश प्रकार की विकृतियां होती हैं। तो ये प्रकृति भी है, विकृति भी है, ठीक है। उसके बाद सोलह प्रकार की विकृतियां हैं, सोलह प्रकार के, जिसमें ग्यारह इंद्रियां हैं और ग्यारह प्रकार की इंद्रियां और पंच महाभूत, तो सोलह प्रकार के विकृतियां हो गई। और न प्रकृति और न विकृति प्रश्नात् तो वो पुरुष हो गया। तो इस प्रकार ये जो है वो प्रमेय कहे गए हैं चार प्रकार के। अगला प्रश्न देखिए, असद करणाद उपादान ग्रहणा सर्वसंभवा भावा शक्तश्च शक्य करणात् कारण भावाच सत्कार्यम, किससे संबंधित श्लोक है ये? सत्कार्यवाद से या प्रत्यय सर्ग से? सत्कार्यवाद से या प्रत्यय सर्ग से? तो इसका जो सही उत्तर है वो है सत्कार्यवाद। सांख्य दर्शन में सत्कार्यवाद परिणामवाद को माना गया है, सत्कार्यवाद को ही परिणामवाद कहा गया है। इसके पांच तत्व बताए गए हैं, वो सद्गरणात्, उपादान ग्रहणात्, सर्वसंभवा भावा, शक्तश्च शक्य करणात्, कारण भावात्। ये पांच तत्व बताए गए हैं किसके? सत्कार्यवाद के। प्रश्न कई बार आता है, जैसे असत्करणात् किससे संबंधित है, उपादान ग्रहणात् किससे संबंधित है, सर्वसंभवा भावात किससे, शक्तश्च शक्य करणात् किससे और कारण भावात किससे। तो ये सत्कार्यवाद से संबंधित है। अगला प्रश्न देखेंगे, संघात प्रार्थत्वात् किससे संबंधित है? संघात प्रार्थत्वात् किससे संबंधित है? प्रकृति स्वरूप से या पुरुष के स्वरूप से? पुरुष स्वरूप से, यहाँ स्वरूप होना चाहिए, प्रकृति स्वरूप से या पुरुष के स्वरूप से, संघात प्रार्थत्वात् शब्द। तो मुझे उम्मीद है आपने अपना आंसर टिक कर लिया होगा। तो इसका सही उत्तर क्या है? पुरुष स्वरूप से संबंधित है। इसका पूरा श्लोक सुनिए आप। संघात प्रार्थत्वात् त्रिगुणादि विपर्यात अधिष्ठानात् पुरुषोस्त्री भोक्तृभावात् कैवल्यार्थम प्रवृत्तिश्च केवल्यार्थम प्रवृत्तिश्च, ये जो श्लोक है ये पुरुष के स्वरूप को सिद्ध करता है। पाँच तत्व बताए गए यहाँ पे भी, संघात परार्थत्वात् पहला, त्रिगुण आदि विपर्यया दूसरा, अधिष्ठानात् तीसरा, भोक्तृभावात चौथा और कैवल्यार्थम प्रवृत्तिश्च, पाँचों के पाँचों तत्व जो पुरुष के स्वरूप को सिद्ध करते हैं सांख्य दर्शन में। अगला प्रश्न देखेंगे, सृष्टि क्रम में पंचभूत उत्पन्न होते हैं अहंकार से या पंचतन मात्रा से? मुझे उम्मीद है आपने अपना आंसर टिक कर लिया होगा। तो जो पंचभूत उत्पन्न होते हैं वो होते हैं पंच तन मात्राओं से। पंचभूत किससे उत्पन्न होते हैं? पंच तन मात्राओं से। अगला प्रश्न देखिए, विपर्यया शक्ति तुष्टि सिद्धाख्य, विपर्यया शक्ति तुष्टि सिद्धाख्य ये किसके संबंधित है? प्रत्यय सर्ग से या अपवर्ग से? तो मुझे उम्मीद है आपने अपना आंसर टिक कर लिया होगा। तो इसका सही उत्तर है प्रत्यय सर्ग से। विपर्यया शक्ति तुष्टि सिद्धाख्य जो है प्रत्यय सर्ग से संबंधित। प्रत्यय सर्ग के चार भेद हैं, विपर्यय, अशक्ति, तुष्टि और सिद्धि। अगर पूछा जाए कि प्रत्यय सर्ग के कितने भेद हैं तो चार, और कुल कितने भेद हैं तो पचास, क्योंकि जो जैसे विपर्यय है, विपर्यय तो विपर्यय के पहले इन्होंने पाँच भेद किए हुए हैं, उसके बाद अशक्ति के अट्ठाईस, तुष्टि के नौ और सिद्धि के आठ, तो इस प्रकार टोटल मिला के जो है वो पचास प्रत्यय सर्ग के भेद है। गुरु वर्णकमेव डैश क्या आना चाहिए यहाँ पे, सत्वम या तमह? तो इसका सही उत्तर है तमह। क्या आंसर आएगा? तमह। क्यों? एक श्लोक है, सत्वम लघु प्रकाशकम इष्टम उपष्टम्भकम चलम च रजः गुरु वर्णकमेवं तमः प्रदीपवच्चार्थतो वृत्ति। तो इस श्लोक में गुरु वर्णकमेव तमः, सत्व को लघु और प्रकाशक कहा है, और रज को चलम कहा है, चंचल का है, उपष्टम्भकम कहा है, और तम को जो है गुरु वर्णकमेव कहा है। गुरु मतलब भारी, भारी कहा है अंधकार को। तो यहाँ इसका तम है आंसर है। अगला प्रश्न देखिए, प्रति विषयाध्यवसायो दृष्टम, प्रति विषयाध्यवसायो दृष्टम यह किसका लक्षण है? तो यह किसका लक्षण है? ऑप्शन है प्रत्यक्ष का या शब्द का। तो मुझे उम्मीद है आपने अपना आंसर टिक कर लिया होगा। तो इसका सही उत्तर क्या है? प्रत्यक्ष का। प्रति विषय अध्यवसाय दृष्टम। प्रत्यक्ष सांख्य दर्शन में प्रमाण तीन बताए गए हैं, दृष्टम, अनुमानम, आप्तवचनम। तो उसमें प्रत्यक्ष कहा है दृष्टम को, शब्द और अनुमान, ये तीन प्रकार के जो है प्रमाण बताए गए हैं। तो उसमें प्रत्यक्ष का जो उदाहरण दिया हुआ है, वो लक्षण दिया हुआ है प्रतिविषय अध्यवसायो दृष्टम। अगला प्रश्न देखेंगे, तर्क कौमुदी के रचनाकार कौन है? तर्क कौमुदी के रचनाकार कौन है? ऑप्शन देखिए, लोगाक्षी भास्कर या विश्वनाथ। तो मुझे उम्मीद है आपने अपना आंसर टिक कर लिया होगा। तो इसका जो सही उत्तर है वो है लोगाक्षी भास्कर। लोगाक्षी भास्कर तर्क कौमुदी के रचनाकार माने गए हैं। और अर्थ संग्रह एक महत्वपूर्ण मीमांसा का ग्रंथ है, वो भी इन्हीं का ही ग्रंथ है। तो तर्क कौमुदी और अर्थ संग्रह दोनों लोगाक्षी भास्कर की रचनाएँ हैं। अगला प्रश्न देखेंगे, उलूकह कौन कहे गए हैं उलूकह? तो ऑप्शन देखिए, कणाद या गौतम। तो मुझे उम्मीद है आपने अपना आंसर टिक कर लिया होगा। तो जो इसका सही उत्तर है वो है कणाद। कणाद को ही उलूकह या औलूक्यम इन नाम से जाना जाता है। ये वैशेषिक दर्शन के जो है प्रवर्तक आचार्य हैं, वैशेषिक दर्शन के कणाद। अगला प्रश्न देखेंगे, गमन किसका भेद है? गमन, गमन किसका भेद है? तो मुझे उम्मीद है आपने अपना आंसर टिक कर लिया होगा। तो इसका देखिए ऑप्शन देखेंगे, कर्म या अभाव, इनमें से किसका भेद है? तो इसका जो सही उत्तर है वह कर्म। कर्म के पाँच भेद बताए गए हैं, उत्क्षेपण, अपक्षेपण, आकुंचन, प्रसारण और गमन। तर्क संग्रह की बात कर रहे हैं हम यहाँ पे। तो कर्म के पाँच भेद कौन कौन से? उत्क्षेपण, अपक्षेपण, आकुंचन, प्रसारण और गमन, ये पाँच भेद बताए गए हैं। तो उनमें से गमन जो है अंतिम वाला गमन है। अगर हम अभाव की बात करें तो अभाव तो चार प्रकार के हैं, अभाव चतुर्विध है, प्राग भाव, प्रध्वंसा भाव, अत्यंताभाव, अन्योन्याभाव है। तो ये बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है परीक्षा की दृष्टि से। अब हम देखेंगे आज का प्रश्न, विशेष के प्रकार है। ये आपके लिए प्रश्न है, इसका आंसर आप कमेंट बॉक्स में जाके लिखेंगे कि विशेष के कितने प्रकार हैं, एक या अनंत। ये आपको कमेंट बॉक्स में जाके इसका आंसर देना है। तो आज के लिए इतना ही, thank you.